नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। GIC प्रवक्ता इतिहास 2015 का हल प्रश्न पत्र में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। ये 2015 का जो है दूसरा भाग है, इससे पहले एक भाग अपलोड कर चुका हूँ और टोटल इसके चार भाग में वीडियो बनेंगे, तो दूसरा भाग है ये। हाँ, इसका वीडियो का पीडीएफ भी अवेलेबल है, पीडीएफ चाहे तो पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, यानी पिछले तीस क्वेश्चन अपलोड हो चुका है, इकतीसवां से शुरू होगा। यहाँ पर आम्रपाली पुत्री थी, तो आम्रपाली पुत्री थी, किसकी पुत्री थी ये इसमें दिया है, सब वैशाली दिया है। इसमें दिया है एक मुखिया की, एक महान वैद्य की, एक धनाढ्य नागरिक की, एक कवि की। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, आम्रपाली जो है एक मुखिया की पुत्री थी। ये जो है लिच्छवी राजनृतांगना थी आम्रपाली, और वज्जी संघ से संबंधित थी, जो वैशाली के एक मुखिया की पुत्री के थी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित में से किस महाकवि ने सती प्रथा का विरोध करते हुए इसे आत्महत्या माना है? यानी सती प्रथा का विरोध करते हुए इसे आत्महत्या माना है, उस महान कवि का क्या नाम है? ऑप्शन दिया है कालिदास, बाणभट्ट, शूद्रक, भास। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बाणभट्ट ने। यानी बाणभट्ट ने सती प्रथा का विरोध भी किया और इसको सती प्रथा को आत्महत्या भी माने कि सती प्रथा एक प्रकार की आत्महत्या है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, राजा हर्ष की पराजय का संदर्भ किस अभिलेख में मिलता है? तो राजा हर्ष पराजित हुआ था ऐसा माना जाता है, उसका उल्लेख किस अभिलेख में किया गया है? तो उसका उल्लेख है ऐहोल अभिलेख में। आंसर होगा बी, ऐहोल अभिलेख में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख का रचनाकार था। तो पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख का रचनाकार कौन था? तो इसका रचनाकार था रवि कीर्ति मानी। रवि कीर्ति मानी, या केवल रवि कीर्ति नाम देता है, रवि कीर्ति। यानी ऐहोल लेख। अभी पिछला क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर तैंतीस में कि किससे पता चलता है किस अभिलेख से कि हर्ष जो है पराजित होता है, ऐहोल लेख। तो ऐहोल लेख से पता चलता है। और इसके रचनाकार कौन थे? ये पुलकेशिन द्वितीय के शासनकाल में लिखवाया गया था ये। तो इसके रचनाकार अगर पूछता है तो रवि कीर्ति। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, बाणभट्ट ने किसे हूण हरिण केसरी कहा था? हूण हरिण केसरी किसे कहा था बाणभट्ट ने?
तो ये कहा था प्रभाकर वर्धन को। आंसर हो जाएगा सी, प्रभाकर वर्धन को। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश ग्राम शासन पद्धति के लिए प्रसिद्ध था? ग्राम शासन पद्धति के लिए प्रसिद्ध था कौन सा राजवंश था? तो ग्राम शासन के लिए इसमें प्रसिद्ध था चोल राजवंश। आंसर हो जाएगा डी इसमें चोल राजवंश। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, रामायण मंजरी लिखी गई, यानी रामायण मंजरी किसके द्वारा लिखी गई थी? रामायण मंजरी तो ये लिखी थी क्षेमेंद्र द्वारा। आंसर होगा बी, क्षेमेंद्र द्वारा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निरालंबा सरस्वती यानी सरस्वती अब निराश्रय हो गई पर एक कवि की शोकाभिव्यक्ति किसकी मृत्यु पर की गई थी? तो किसकी मृत्यु पर की गई थी? तो ये थे भोज परमार की। देखिए ऑप्शन मिहिर भोज भी दिया था, मिहिर भोज नहीं होगा इसमें, भोज परमार की। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है सुमेलित करने के लिए, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। गिरनार शिलालेख ये जो है रुद्रदामन का था, यानी ए का टू। नासिक शिलालेख ये था पुलुमावी का। इलाहाबाद स्तंभ लेख तो ये था स्कंद गुप्त का। और इसके बाद आता है भीतरी स्तंभ लेख तो ये था समुद्र गुप्त का। इस प्रकार इसका आंसर हो जाएगा सी सुमेलित है, सी इसमें सुमेलित होगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, कल्हण द्वारा रचित राज तरंगणी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो राज तरंगणी, तरंगणी जो है किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है कश्मीर के इतिहास से। आंसर हो जाएगा सी, कश्मीर के इतिहास से। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। नौ शशांक रचित, तो नौ शशांक रचित जो है किससे संबंधित है? ये पदम गुप्त से, ए का टू। गंडवाहो तो ये थे वाकपति राज से। राज तरंगणी ये थे राज तरंगणी का कल्हण। विक्रमांक देव चरित्र बिल्हण, यानी कि इसमें आंसर हो जाएगा बी, सही सुमेलित है।
क्वेश्चन नंबर बयालीस है, मुरूज मुरुजल जहाब मुरुजल जहाब का लेखक कौन था? तो इसका लेखक था अल मसूदी। आंसर होगा ए, अल मसूदी। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, निम्नलिखित में से कौन मुइजुद्दीन गौरी के विरुद्ध चंदावर के युद्ध में मारा गया था? मुइजुद्दीन गौरी के विरुद्ध चंदावर के युद्ध में मारा गया था। कौन था वो? तो वो था जयचंद। आंसर हो जाएगा बी, जयचंद। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, उस विद्वान का क्या नाम था जो महमूद गजनवी के साथ भारत आया था? तो उस विद्वान का नाम था जो महमूद गजनवी के साथ भारत आया था, अल बरूनी। आंसर हो जाएगा सी, अल बरूनी। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित भारतीय राजाओं में से किसने सर्वप्रथम मोहम्मद गोरी को पराजित किया था? तो सबसे पहले जो है मोहम्मद गोरी को किस भारतीय राजा ने पराजित किया था सबसे पहले? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, भीम द्वितीय ने। भीम द्वितीय ने, या इसका एक और नाम है मूल राज द्वितीय ने। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, निम्नलिखित में से किसने अपनी दानशीलता के लिए लाख वक्स की पदवी प्राप्त की थी? दानशीलता के लिए लाख वक्स की पदवी प्राप्त की थी। कौन था लाख वक्स? वो था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है दानशीलता के लिए लाख वक्स की पदवी प्राप्त की थी कुतुबुद्दीन ऐबक। इसको लाखों का दान देने वाला कहा जाता था, जिसको लाख वक्स के नाम से पदवी दी गई थी। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम सुल्तान की पदवी धारण की थी? सबसे पहले सुल्तान की पदवी धारण की थी वो था इल्तुतमिश। आंसर हो जाएगा डी, इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, सुल्तान इल्तुतमिश के शासनकाल में न्याय चाहने वाले व्यक्ति को पहननी पड़ती थी। तो न्याय चाहने वाले व्यक्ति को पहननी पड़ती थी तो वो था लाल पोशाक। आंसर हो जाएगा ए, अड़तालीस का लाल पोशाक। क्वेश्चन नंबर उनचास है, तबकात ए नासरी किसने लिखी थी? तबकात ए नासरी किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी मीन हाल उस सिराज ने। मीन हाल उस सिराज ने। क्वेश्चन नंबर पचास है, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने सर्वप्रथम दिल्ली सल्तनत में बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की थी? तो बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की थी वो था अलाउद्दीन खिलजी। आंसर हो जाएगा सी, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्नलिखित इतिहासकारों में से किसने मलिक काफूर के दक्षिणी अभियानों का सर्वाधिक अधिकाधिकारिक विवरण दिया था? सर्वाधिक जो है आधिकारिक विवरण दिया था, तो वो विवरण दिया था जिसका नाम था अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर बावन है, निम्नलिखित में से किसने कहा था कि मुझे सरा की चिंता नहीं है? मुझे सरा की चिंता नहीं है, तो वो कहा था जिसका नाम था अलाउद्दीन खिलजी। आंसर होगा सी, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने नगद वेतन के बदले इक्ता का आवंटन बंद कर दिया था? तो उस सुल्तान का क्या नाम है जिसने नगद वेतन शुरू किया था और पहले इक्ता व्यवस्था थी उसको बंद कर दिया था? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी। आंसर होगा सी, अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर चौवन है, सर्वप्रथम मध्यकालीन भारत में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। यानी सर्वप्रथम मध्यकालीन भारत में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था, तो सांकेतिक मुद्रा का सबसे पहले प्रचलन किया था जिसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक ने। आंसर होगा बी, मोहम्मद बिन तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर पचपन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी राजधानी में दान का लंगर स्थापित कराया था? दान का लंगर स्थापित कराया था उस शासक का क्या नाम था? तो उस शासक का नाम था फिरोज शाह तुगलक। आंसर होगा B, Firoz Shah Tughlaq. Question number छप्पन है, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने पृथक लोक निर्माण विभाग की स्थापना की? पृथक लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी, तो उस सुल्तान का नाम था फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर संतावन है, दिल्ली के सुल्तानों में से अपनी सल्तनत के विभिन्न हिस्सों में गुप्तचर नियुक्त किए, उन्हें कहा जाता था। जो गुप्तचर नियुक्त किए उन्हें क्या कहा जाता था? तो उसको कहा जाता था वरीद। आंसर होगा ए, वरीद। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? तो विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर जो है किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? तो वो थे कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, निम्नलिखित में से चिश्ती संप्रदाय का भारत में संस्थापक कौन माना जाता है?
तो यहाँ पर पूछा है भारत में चिश्ती संप्रदाय का भारत में संस्थापक कौन माना जाता है? तो भारत में है इसके ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। बी आंसर होगा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। क्वेश्चन नंबर साठ है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूफी में से कौन मुजहिद मुजहिद यानी सुधारक के नाम से जाना जाता है? मुजद्दिद यानी सुधारक के नाम से जाना जाता है, कौन से सूफी थे? तो उस सूफी का नाम है शेख अहमद फारूक सरहिंदी। शेख अहमद फारूक सरहिंदी। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। इसके बाद अगला पार्ट इसका जल्दी अपलोड होगा। तो ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।